चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का wifistudy चैनल पर, changing the way of learning, wifistudy is a part of Unacademy. नमस्कार, एक बारी कमेंट बॉक्स पे लिखना, आवाज़ आ रही है आप सभी को मेरी? जल्दी से कमेंट बॉक्स पे लिखिए, फिर हम स्टार्ट करते हैं अपने session को। चलिए स्टार्ट करते हैं अपने session को। शेयर करना है यार, आज session शेयर करना है, क्योंकि आज इसके बाद मैंने दो और यूट्यूब session लगा रखे हैं। यूट्यूब के session आज होंगे, आज सारे session यूट्यूब पे होंगे, स्पेशल session लगे हैं आज, ठीक है। तो आज एक वैदिक एज पूरा चैप्टर ख़त्म करना है, पूरा एक कवरेज होगा वैदिक एज का, और उसके बाद ज्योग्राफी के दस साल के पुराने जितने क्वेश्चंस हैं वो सब कवर करेंगे, ठीक है। तो आज क्लास होगी आपकी आठ बजे भी, दस बजे भी, दोनों क्लासेस यूट्यूब पे रखेंगे। चलिए तो चलते हैं, अपना कंटिन्यू करते हैं। छब्बीस जून का ये आपका Scholarship Test दस बजे होगा सुबह, ज़रूर देखना, अटैम्प्ट करना, रैंकिंग आपको मिलेगी इसमें। टेस्ट आप ज़रूर अटैम्प्ट करिए, जितने बेहतर टेस्ट हैं वो TEST-A-THON में आपको मिलते हैं। एसएससी रेलवे जैसे आपके एमटीएस का थर्सडे को होता है, तो ये सारे टेस्ट आप अनलिमिटेड एक्सेस कर सकते हो। ये स्कैन कोड दे रखा है, इसका यूज़ करना। मैं खुद भी कल एक अमेजोन वाउचर टेस्ट करवाऊंगा, बीस तारीख है या कल, यानी कि अनअकैडमी, ठीक है। अनअकैडमी आस्क डाउट फीचर, जैसे जो भी फीचर्स हैं अनअकैडमी आस्क डाउट फीचर के साथ साथ जैसे आपका आइकॉनिक फीचर है, ये यूटिलाइज कर लिया करो। नए बैचेस मैं हमेशा लाता रहता हूँ, पंद्रह तारीख का और ना ये सत्रह तारीख के दो नए बैच हैं एसएससी गोल में सिलेक्ट करके। इसमें एसएससी में ना रेलवे भी मिल रहा है, LIVEAMAN कोड से डिस्काउंट भी मिल जाएगा, ठीक है। दोस्तों इस चीज़ का ध्यान रखना कि आप रिपोर्ट एंड विन जैसे ऑप्शन, रेज हैंड जैसे ऑप्शन और आठ बजे का स्पेशल session ज़रूर देखें। आठ बजे आज स्पेशल session में वैदिक एज का पूरा चैप्टर होगा, ठीक है। अगर आपको वैदिक एज पूरी हिस्ट्री पढ़नी है तो आज आप आठ बजे पढ़ सकते हैं, पूरा कवरेज कराऊंगा। और फिर ज्योग्राफी के जो है ना लास्ट दस सालों के क्वेश्चन पेपर स्टार्ट करवाऊंगा, ठीक है। दो चीज़ें करवाऊंगा आज आपके लिए, आठ बजे जुड़ना ज़रूरी है, ठीक है, हर बच्चे का। मेरे टेलीग्राम पे लिंक आएगा, अमन सर wifistudy पे जुड़ जाना, इस पे आपको लिंक आएगा। चलिए तो स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चन। देखिए अभी हम आज ना क्वेश्चन प्रैक्टिस टाइप ही करेंगे, क्योंकि आज थोड़ा सा कंपटीशन देखते हैं कि कौन कितना स्कोर कर सकता है। तो जल्दी से एक बार शेयर करो, कंपटीशन स्टार्ट करते हैं। Let's see कि कौन कितना स्कोर करने लायक है। अगर मैं पचास पच्चीस क्वेश्चन अगर आपसे पूछता हूं तो आप कितना निकाल सकते हो स्कोर इसमें से।
ठीक है, लेट्स सी। चलिए तो स्टार्ट कर रहे हैं। पहला क्वेश्चन, इसमें पहले टारगेट देता हूँ एक, ठीक है। टारगेट है 20 प्लस का, ठीक है, 20 प्लस का टारगेट है, क्योंकि एक पर्टिकुलर टारगेट से ही हम कंपीट कर सकते हैं। तो 20 प्लस का एक पर्टिकुलर टारगेट मैं आपको दे रहा हूँ, आपको इस टारगेट को क्रॉस करना है, ठीक है, इस टारगेट को क्रॉस करना है। चलिए तो पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, who among the following was founding ruler of Lodi dynasty. बताइए लोधी डायनेस्टी के रूलर कौन, कमेंट करिएगा। लोधी डायनेस्टी के रूलर कौन, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलिए तो पहले क्वेश्चन का आंसर क्या है कि भाई लोधी डायनेस्टी के रूलर कौन थे। अब इसमें क्या होता है कि सारे के सारे गलत ही लगा दें, इब्राहिम लोधी लगा देते हैं। भाई इब्राहिम लोधी तो लास्ट थे लोधी डायनेस्टी में एक तरीके से, ठीक है, जिसको बाबर ने हराया था। बहलूल खान लोधी इस क्वेश्चन का आंसर है, पहले क्वेश्चन का आंसर बहलूल खान लोधी है। दूसरे क्वेश्चन का आंसर देखिए, ह्यूमन डेवलपमेंट का कंसेप्ट, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स आपने सुना होगा, तो इसका कंसेप्ट किसके द्वारा दिया गया। आज पूरा वैदिक एज का चैप्टर कवर करेंगे इसके बाद, ठीक है। आठ बजे आज जुड़ना जरूरी है, ठीक है। और आप किसी भी टाइमिंग पे जुड़ते हो, आज आपके लिए आठ बजे जुड़ना जुड़ी है, ठीक है। टेलीग्राम चैनल पे लिंक प्रोवाइड करा दूंगा मैं आपको, ठीक है, पूरा कंसेप्ट समझाऊंगा आज। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स किसके द्वारा लाया गया था। अब जैसे इसमें महबूबुल हक और अमर्त्य सेन दोनों दे रखा है, क्या आंसर सही होगा जल्दी से बताइएगा। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर है मह ठीक है, महबूबुल हक इसका आंसर है। बच्चे क्या करते हैं, इसमें भी मैं आपको इस तरीके का क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, ये भी डाउटफुल है। बच्चे अमर्त्य सेन और ये दोनों लगाते हैं तो आंसर इस क्वेश्चन का डी लगेगा, ठीक है, आंसर इस क्वेश्चन का डी लगेगा, हंड्रेड परसेंट डी इसका आंसर है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, तीसरा, पंचायती राज सिस्टम कौन सी लिस्ट से संबंधित, जल्दी से बताइएगा, कमेंट करिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। पंचायती राज सिस्टम कौन सी इसमें से संबंधित है बताइए, कौन सी लिस्ट से संबंधित, कौन सी सूची का हिस्सा है बताइए, किसके अंतर्गत आता है, कौन सी लिस्ट के। भाई संडे को भी क्लासेस हो रही है और संडे को थोड़ी ज़्यादा क्लासेस रखी हैं, आज ज़्यादा क्लासेस हैं, मज़ा आएगा आपको आज, ठीक है। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, आंसर है स्टेट लिस्ट में है, ठीक है, स्टेट लिस्ट में है। एक और क्वेश्चन देखिए, चौथा, जो गीता गोविंदा है ये क्रिएशन किसके द्वारा बनाया गया था बताइए, किसने बनाया था ये गीता गोविंदा कंटेंट। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए, कंसीडर करिए। चौथा क्वेश्चन, स्कोर बढ़ना चाहिए आपका, 25 में से 20 प्लस आने चाहिए आपके पहले सेट में, प्रॉपर सेट कराऊंगा। और 8 बजे मैराथन है आज, समझ लो आज 8 बजे हम बहुत अच्छा कंटेंट पढ़ने वाले हैं वैदिक एज का, ठीक है, पूरा कवरेज करेंगे वैदिक एज का। लेट्स सी कौन कौन जुड़ता है, वैदिक एज का कवरेज बहुत जरूरी है। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जयदेव इसका आंसर है। चलिए पांचवा क्वेश्चन देखिए, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट जो है जिससे अरविंद पारिख जो है संबंधित थे? बताइए। बड़े फेमस इंस्ट्रूमेंटल म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंटल जो है अरविंद पारेख किस जो है इंस्ट्रूमेंट से संबंधित थे? बताइए। अभी हाल फिलहाल में कुछ म्यूजिक इंस्ट्रूमेंटल जो हैं उनके मृत्यु भी हुई है, कश्मीर से संबंधित थे कुछ, ठीक है, कश्मीरी पंडित थे, उनके बारे में भी क्वेश्चन आ सकता है जिनकी मृत्यु, कुछ सिंगर्स की मृत्यु हुई है। चलिए तो आंसर है इस क्वेश्चन का कि सितार से संबंधित थे। छठा क्वेश्चन देखिए, कजाकिस्तान का करेंसी क्या है? बताइए। क्वेश्चन बड़े अच्छे हैं बेटा, शेयर करना सारे के सारे session बेटा, जो भी आता है ना क्लास में एकदम शेयर कर दिया करो बढ़िया से session को। अभी मैं कल से आपके लिए कंटेंट और डालने वाला हूँ। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, है ना, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? इस क्वेश्चन का आंसर तंगे, इसका आंसर है, ये थोड़ा सा मुश्किल क्वेश्चन हो गया कि भाई कजाकिस्तान की ये करेंसी है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए। <clears throat> देखिए गांधी जी ने जो नॉन वायलेंट प्रोटेस्ट स्टार्ट किया था रोलेट एक्ट के अगेंस्ट, ये कौन सी तारीख को हुआ था? अब ये बड़ी कॉमन सी बात है कि रोलेट एक्ट के अगेंस्ट कौन सा कॉर्पोरेशन मूवमेंट स्टार्ट किया गया था और ये कौन सी तारीख को किया गया था। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि ये क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, on which day Gandhi ji call upon India to observe the day as a non violent. तो इस क्वेश्चन का आंसर ना आप ये मत लगाइएगा, इस क्वेश्चन का आंसर आप जो है ये लगाइएगा, ठीक है, 9 अगस्त 1920, ठीक है, 9 अगस्त 1920 इसका आंसर है, क्योंकि 1919 तो होएगा ही नहीं, ठीक है, तो आंसर इस क्वेश्चन का ये लगाइएगा। आठवां क्वेश्चन देखिएगा, first governor of Goa to take the oath in Konkani language. बड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन है। पहले गवर्नर गोवा के जिसने कोंकणी भाषा में, जो कि भाषा है वहां की, ठीक है, उसमें ओथ ली थी, शपथ ली थी। बड़ा एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, है ना, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? कोंकणी भाषा में इन्होंने ओथ ली थी, शपथ ली। देखो कोई अगर ऐसा करता है, कोई गवर्नर अगर कोई प्रेसिडेंट ले, तो ये थोड़ा सा यूनिक हो जाता है। तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है, भगत सिंह कोश्यारी इसका आंसर है। अच्छा क्वेश्चन था, हालांकि डिफिकल्ट क्वेश्चन था ये। टेलीग्राम चैनल वैदिक एज का चैप्टर पूरा पढ़ना, 100% वैदिक एज का क्वेश्चन आता है, आपका पूरा समय आपका लिया जाएगा आज, और आपको वैदिक एज और साथ के साथ रात को 10 बजे वाली सीरीज आज से स्टार्ट होगी। संडे को कहा था कि भाई संडे को मोस्ट प्रोबेबली स्टार्ट कराऊंगा, तो आज से रात को 10 बजे की सीरीज स्टार्ट हो रही है। जितने भी इंपॉर्टेंट लास्ट 10 ईयर के कंटेंट है, ठीक है, वो सारा कवर कराएंगे। आज रात को 10 बजे से कंटेंट स्टार्ट होगा, टेलीग्राम चैनल पे भी लिंक आ जाएगा। Which of the following is not correctly match, इसमें से क्या सही नहीं है, मतलब डेट सही नहीं लिखी हुई, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन।
कमेंट करिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। भाई संडे को ही चीज़ें की शुरुआत हो सकती है, ठीक है, फ्री डे होगा जिस दिन, उसी दिन तो सोचेंगे ना कि कुछ और करते हैं यार एक्स्ट्रा आपके लिए, ठीक है, तो आज से ही करेंगे। चलिए तो आंसर इस क्वेश्चन का world water day, not correctly match जो है इसमें से सही है ये, ठीक है, ठीक है। चलिए हाँ यही गलत है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, कौन सा नंबर था इस क्वेश्चन का, नाइन था। चलिए दसवां क्वेश्चन देखिए, काली गोपाल जो है फोक डांस है कौन सी स्टेट का, बताइए। काली गोपाल कौन सी स्टेट का फोक डांस है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए इस क्वेश्चन। देखो क्योंकि ना ऐसे क्वेश्चन में क्या होता है कि 22 तो लिखा हुआ है, याद तो रहता है, लेकिन 22 मार्च, 22 है ये एक्चुअली में, लेकिन मार्च है ना। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए। काली गोपाल जो है आंसर इस क्वेश्चन का असम इसका आंसर है, ठीक है। चलिए असम इसका आंसर है। ग्यारहवां क्वेश्चन देखिएगा, चलिए you use by dentist to enlarge the image, ठीक है, बड़ी कॉमन सी बात है कि कौन सा मिरर जो है बड़ा साइज देखने में काम आता है, तो कॉन्केव को यूज करते हैं, है ना। आंसर क्या है ग्यारहवें क्वेश्चन का। <clears throat> नेक्स्ट क्लास होगी। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कॉन्केव मिरर इसका आंसर है। बारहवां क्वेश्चन देखिएगा, बताइए Sangat style is often associated with Sufism, और ये कौन सा सूफीज्म है बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। गजल, तुमरी, कवाली, कयाल्स किससे संबंधित, संगत स्टाइल जो है ये किससे संबंधित है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिए इसका आंसर क्या है। ठीक है, ये किससे संबंधित है, तो ये संबंधित है कव्वाली से, ठीक है। कव्वाली होता है ना, कव्वाली में लोग इकट्ठे होके एक साथ, ठीक है, आते हैं। कश्मीर जैसे एरिया में ज़्यादा होता कव्वाली, आपने सुना हो, ठीक है। कुछ दरगाह होती है वहाँ पे भी कव्वाली होती है, ठीक है। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, आ, ये क्वेश्चन बताइए, कर सकते हो ये भी क्वेश्चन। ग्राउंड वाटर जो हार्ड रॉक्स के बीच में होता है उसे हम क्या कहते हैं, ऑस्ट्रेलिया में ये सबसे ज़्यादा पाया जाता है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ऑस्ट्रेलिया में सबसे ज़्यादा किया जाता है ग्राउंड, पाया जाता है ग्राउंड वाटर जो कि हार्ड रॉक्स की लेयर्स के बीच में होता है। कहने का मतलब नीचे भी हार्ड रॉक है, ऊपर भी नीचे, ऊपर भी हार्ड रॉक है, बीच में ग्राउंड वाटर जो लेयर्स है, ये कहाँ पे। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इसको हम एक्वाफायर कहते हैं और ये ऑस्ट्रेलिया में ज़्यादा जो है मिलता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, फोर्टीन क्वेश्चन, एजेंडा इक्कीस, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। ये किससे संबंधित, एजेंडा ट्वेंटी वन है, आसानी है, कुछ भी नहीं है इसमें। अगर आपने थोरली पढ़ा है एनवायरनमेंट से संबंधित चीज़ों को तो आपको एजेंडा ट्वेंटी वन आता होगा, बताइए।
चलिए तो आंसर क्या इस क्वेश्चन का आंसर है रायो सबमिट 1992 इसका आंसर है, ठीक है, रायो सबमिट 1992 इसका आंसर। फिफ्टींथ क्वेश्चन देखिएगा, who was the president of India at the time of emergency in year 1975। बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का, जब इमरजेंसी लगी थी 1975 में उस समय प्रेसिडेंट कौन थे? प्राइम मिनिस्टर तो पता ही है आपको, इमरजेंसी के समय में हमेशा एक ही रहे हैं। फखरुद्दीन अली अहमद इस क्वेश्चन का आंसर है। सोलहवां क्वेश्चन, उबर कप जो है ये किस स्पोर्ट से संबंधित है? चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, उबर कप जो है किस स्पोर्ट से संबंधित है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? बेटा कनेक्ट कर जाया करो सात बजे परसों से आपको जो है है ना, वो भी कवर करेंगे। परसों से आपके लिए स्पेशल सेशन भी यहाँ पे सात बजे होंगे, सब्जेक्ट टू सब्जेक्ट हिस्ट्री की सीरीज लेके आ रहा हूँ आपके लिए यहाँ पे, ठीक है, तो वो भी कवर कर लेंगे। आंसर इस क्वेश्चन का बैडमिंटन इसका आंसर है, स्पेलिंग थोड़ा सा गलत लिखा हुआ, ई आना था बीच में। चलिए सत्रहवां क्वेश्चन देखिएगा, which crop is sown in the largest area in India, सबसे ज़्यादा फसल कौन सी उगाई जाती है? बताइए कौन सी फसल सबसे ज़्यादा उगाई जाती है, ठीक है। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर है कि ये राइस है, ठीक है, राइस। एक और क्वेश्चन देखिएगा, अठारहवां क्वेश्चन देखिए, ओनली ओनली इसमें से कौन से मेंबर हैं यूनियन होम मिनिस्टर जिनको भारत रत्न मिला था जब वो होम मिनिस्टर थे? कमेंट करिएगा। जब ये ठीक है गृह मंत्री थे उस समय इन्हें भारत, थोड़ा सा डिफिकल्टी लेवल है इस क्वेश्चन की कि भाई अगर उस समय गृह मंत्री थे और भारत रत्न भी मिला था, ऐसे कौन से लीडर थे बताइए, कौन से ऐसे जो कैबिनेट मिनिस्टर थे? आंसर है इस क्वेश्चन का गोविंद बल्लभ पंत, जीबी पंत, ठीक है, जीबी पंत है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, हाँ जी बताइए इसमें से स्टील से संबंधित कौन सी कंपनी है, स्टील से संबंधित, ठीक है, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, स्टील से संबंधित कंपनी कौन सी है इसमें से? बेटा आज से 10 बजे वाली सीरीज भी स्टार्ट हो रही है, फुल एमसीक्यूज रहेंगे उसमें, ज्योग्राफी के लास्ट 10 ईयर के जो एमसीक्यूज हैं उसको हम पहले कवर करेंगे, फिर ज्योग्राफी खत्म होने के बाद जैसे मैंने थ्योरी कवर कराई है ज्योग्राफी की, तो अब मैं उसके एमसीक्यू कवर कराऊंगा, ठीक है। अब आपको एमसीक्यू सोल्व करने में आसानी होगी रात के 10 बजे के। और अभी जैसे मैं हिस्ट्री करा रहा हूँ थ्योरी में, तो फिर बाद में हिस्ट्री के भी 10 साल के एमसीक्यू जो है पिछले करेंगे, तो हमें 8 और 10 बजे वाली क्लास आज से लेना स्टार्ट कर देनी चाहिए, काम आएगी आपके। तो आंसर है इस क्वेश्चन का सेल है, Steel Authority of India Limited. Largest population कौन सी स्टेट की, आंसर क्या है, कमेंट करिएगा।
चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इस क्वेश्चन का आंसर ये तो खैर आसान क्वेश्चन हो गया कि भाई यूपी से आगे क्या ही है, ठीक है। Highest mountain peak of India कौन सा है, इसके हिसाब से, ऑप्शन के हिसाब से <clears throat> सही आंसर लगाइएगा, बताइए सही आंसर लगाइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलो तो इस क्वेश्चन दोस्तों ध्यान रखना, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि इस क्वेश्चन का आंसर है गॉडविन ऑस्टिन, यानी कि के टू इसका आंसर है, ठीक है, के टू इसका आंसर है, क्वेश्चन आपको मिल सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा, ठीक है। बाईसवां क्वेश्चन देखिए, which of the following country of Asia is the largest producer of oil. इस समय देखो इस क्वेश्चन को अभी मैं वेग में मान के चलूंगा, छोड़ेंगे क्योंकि ये ना बदलाव हो चुके हैं बहुत सारे। चलिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? आंसर क्या है? Which bank in India is can be classified rural और अर्बन? बताइए कौन से बैंक को हम रूरल और अर्बन कैटेगरी में क्लासीफाई कर सकते हैं? आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि हम किस किसे कर सकते हैं? कोऑपरेटिव बैंक्स को, और यही है, उसके अलावा कोई बैंक हो नहीं सकते। कोऑपरेटिव बैंक्स जो होते हैं वो स्टेट में जो है अर्बन और रूरल दोनों कैटेगरी में होते हैं, urban cooperative bank, rural cooperative bank, ठीक है, बाकी और दूसरा कोई नहीं है। चलिए अच्छा क्वेश्चन था ये भी। चौबीसवां क्वेश्चन देखिए, द लॉ ऑफ हेरिडिटी किसके द्वारा दिया गया था? बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का? आंसर क्या इस क्वेश्चन का? बेटा आर आर बी जेई और जी ये सब जो है ना आपको आठ बजे वाली क्लास में मिलेगा, ठीक है। तो आठ बजे वाली क्लास में आइएगा, मेरे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, जो सारी चीज़ें हैं आठ बजे वाली क्लास में और होंगी। यहाँ पे हम पूरा एक कोर लेके चल रहे हैं, वहाँ पे आपको स्पेसिफिक चीज़ें भी मिल जाएंगी। चलिए आंसर क्या है? जॉर्ज मेंडल इसका आंसर, ठीक है। पच्चीसवां क्वेश्चन देखिए, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना कौन से वर्ष में हुई? खैर ये इससे आसान कुछ नहीं हो सकता कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना कौन से वर्ष में हुई। कमेंट करिए, बताइए, आसान क्वेश्चन है, ठीक है। आज वैदिक एज का चैप्टर खत्म कर देना, 1995 इसका आंसर। देखते हैं दूसरा सेट, क्योंकि पहला सेट हो गया और प्रॉपरली आपने सेट कर लिया है। अब आप नेक्स्ट सेट पे आइए। एमटीएस का और दिल्ली पुलिस का क्वेश्चन जितना भी है सारा इसमें डल रहा है, साथ के साथ एसएससी का और एग्जाम्स का भी क्वेश्चन डल रहा है। दोबारा मैं 20 का ही टारगेट दे रहा हूं क्योंकि अभी 20 नहीं ला पाए आप, नए क्वेश्चन थे, है ना। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? पहले क्वेश्चन का 20 का ही टारगेट दे रहा हूं, बताइए। टॉम ऑफ, ठीक है, बहाबुद्दीन जो है ये जूनागढ़ में था, और कौन सी लोकेशन में? जूनागढ़ ही लिख दिया तो फिर तो आसान ही हो गया, ठीक है। गोल गुंबज लिखा है और भी लिखा है, बताइए आंसर क्या है? टॉम का नाम लिखा हो, कौन सा जूनागढ़ में? आसान ही है, सुना होगा आपने सभी ने।
नहीं आया अभी तक आंसर किसी का? बताइए। पहला क्वेश्चन थोड़ा डिफिकल्ट है भाई, सीखने वाली चीज़ें हैं, क्वेश्चन जितना ही सीख लोगे उतना बढ़िया, ठीक है। चलो तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, मोहम्मद तोम, ठीक है, जो मकबरा है मोहम्मद मकबरा है। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, ये यूनेस्को लिस्ट में कौन सा इसमें से नेशनल पार्क नहीं है? बताइए कौन सा नेशनल पार्क यूनेस्को लिस्ट में नहीं है? दोबारा मुश्किल। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? यूनेस्को लिस्ट में कौन सा नहीं है? तो आंसर कान्हा है इसका आंसर, ठीक है, कान्हा नेशनल पार्क नहीं है। तीसरा क्वेश्चन, पॉलिटिक्स ऑफ जुगाड़, ठीक है, ये किसकी ऑटोबायोग्राफी है बताइए? आपको क्या लगता है कौन से व्यक्ति ये लिख सकते हैं ऐसी autobiography with this kind of title, politics of jugaad? बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? आंसर क्या है? पॉलिटिक्स ऑफ जुगाड़ किसके द्वारा? तो ये जुगाड़ कर लेते हैं, आंसर क्या इस क्वेश्चन का, ठीक है, शबन का भी इसका आंसर है। थोड़ा मुश्किल क्वेश्चन हो गया, यानी कि हमने नाम ही नहीं सुना होगा ना। ऐसे कौन से माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जो डेड एनिमल और प्लांट जो है ना उनको मैन्योर्स में और सॉइल में कन्वर्ट करते हैं? खैर ये आप बता सकते हो, ये आसान है क्वेश्चन कि भाई जो ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो डेड एनिमल्स और प्लांट्स को, ठीक है, मैन्योर्स और सॉइल में कन्वर्ट करते हैं, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर को। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? आंसर है डीकम्पोज। डीकम्पोज करते हैं डायरेक्टली, आसान क्वेश्चन। बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इसमें से कौन सा वायरस डिसीज है, कौन सा इसमें से वायरस डिसीज है? कमेंट करिएगा आंसर क्या है। जिसको वैदिक एज का चैप्टर कंप्लीट करना है जो कि 100% पेपर में मिलता है, वो 8 बजे वाली क्लास ले लेना, और रात को 10 बजे नई सीरीज स्टार्ट हो रही है सब्जेक्ट वाइज, ठीक है। ज्योग्राफी है, लास्ट 10 दिन के 10 सालों के पेपर जो है मैं ज्योग्राफी के अब करवाने वाला हूँ, ठीक है, एक एक करके सारे। रात को 10 बजे आज से क्लास स्टार्ट है, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? डिसेंट्रीज, क्योंकि ना बाकी सब जो है वो कोई सा भी वायरस से नहीं होता है ना। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कमेंट करिएगा। पांच छठे क्वेश्चन का आईपीसी जो है ये क्वेश्चन नहीं करना है। सातवां क्वेश्चन देखिएगा, अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस कब हुआ था? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है?
चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, आंसर है इस क्वेश्चन का अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस 1776 इसका आंसर है। आठवां क्वेश्चन देखिए, where did Brahmo Samaj originated? बताइए ब्रह्मो समाज कहाँ पे ओरिजिनेट हुआ, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? बताइए लोकेशन क्या थी जहां से ब्रह्मो समाज की स्थापना की गई, शुरुआत की गई, कमेंट करिएगा। इधर दो सेट होंगे, दो सेट करने के बाद आपको जो है आठ बजे वाली क्लास मिल जाएगी। सॉरी, तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर बंगाल इसका आंसर है। दो नहीं तीन सेट होंगे, सॉरी। चलिए नौवां क्वेश्चन देखिए, which of the following is the oldest oil producing state of India? बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इसमें से कौन सी ओल्डेस्ट ऑयल प्रोड्यूसिंग स्टेट है इंडिया की? आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चलो, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? असम इसका आंसर है। ठीक है, असम इसका आंसर है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, मिल सकता है आपको इस टाइप का क्वेश्चन। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, दसवां सवाल, गर, आ, गरम पानी सेंचुरी कहाँ पे लोकेटेड है? बताइए गरम पानी सेंचुरी कहाँ पे लोकेटेड है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? जल्दी से बताइएगा, where is Garam Pani sanctuary located? चलो, तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर असम इसका आंसर। एक और क्वेश्चन देखिएगा, ठीक है, ग्यारहवां क्वेश्चन देखिए, मराठा और केसरी जो है न्यूज़पेपर किसके द्वारा लाई गई थी? बताइए मराठा और केसरी न्यूज़पेपर किसके द्वारा लाई गई थी? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चलो, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? इस क्वेश्चन का आंसर है कि ये है, ठीक है, बाल गंगाधर तिलक से संबंधित। ठीक है, बारहवां क्वेश्चन देखिएगा, बताइएगा इंडिया ने टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम कब लॉन्च किया था? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? बताइए इंडिया ने कब लॉन्च किया था targeted public distribution system? Comment करिएगा आंसर क्या है इस क्वेश्चन का।
ठीक है, तो आंसर इस क्वेश्चन का 1997 में। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, तेरहवां क्वेश्चन, सेंट ऑफ ग्यूट्रस किन्हें कहा जाता है? कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर। सेंट ऑफ ग्यूट्रस किन्हें कहा जाता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, सेंट ऑफ ग्यूट्रस किन्हें कहा जाता है? तो मदर टेरेसा जी को कहा जाता है। चलिए फोर्टीन क्वेश्चन देखिएगा, नोबेल प्राइज जो है किस डिस्पल में दिया जाता है, मतलब किस फील्ड में दिया जाता है? बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। नोबेल प्राइज किस फील्ड में दिया जाता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? आंसर है सभी फील्ड में दिया जा सकता है इनमें से। ठीक है, चलिए इस फिफ्टीन क्वेश्चन देखिएगा, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की प्रेसिडेंसी, ये छोड़ूंगा अभी क्वेश्चन। बताइए sixteen question, rural housing funding जो है, फंड की शुरुआत कौन से वर्ष में हुई थी? रूरल हाउसिंग फंड की शुरुआत कौन से वर्ष में हुई थी? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। रूरल हाउसिंग फंड की शुरुआत कौन से वर्ष में हुई? चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, 2008 से 9 के बीच में। एक और क्वेश्चन देखिएगा, सिक्सटीन क्वेश्चन के बाद सेवनटीन क्वेश्चन, इंग्लिश कौन सी स्टेट का ऑफिशियल लैंग्वेज है? आसान क्वेश्चन बताइए, इंग्लिश कौन सी स्टेट का ऑफिशियल लैंग्वेज है? बताइए इंग्लिश किस स्टेट का ऑफिशियल लैंग्वेज है, जल्दी से बताइए। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि नागालैंड का ऑफिशियल लैंग्वेज है। अठारहवां क्वेश्चन देखिएगा, ठीक है, ब्रिटिश गवर्नर जिसके समय में रेलवे की शुरुआत हुई भारत में, बताइए कौन से ब्रिटिश गवर्नर थे जिनके समय में रेलवे की शुरुआत हुई भारत में? आंसर क्या है इस क्वेश्चन? ठीक है, तो आंसर है इस क्वेश्चन का लॉर्ड डलहौजी। ठीक है, लॉर्ड डलहौजी इसका आंसर है। क्वेश्चन आपको मिल सकता है इसमें। ठीक है, उन्नीसवां क्वेश्चन देखिएगा, बताइए इंटरनेशनल ओलंपिक एसोसिएशन के हेडक्वार्टर कहाँ पे है? Where is the headquarter of International Olympic Association? बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन है। इंटरनेशनल ओलंपिक एसोसिएशन, बेटा तीन सेट करेंगे पूरे, ठीक है, तीन सेट करने ही करने हैं। चलो तो आंसर क्या इस क्वेश्चन है, इंटरनेशनल ओलंपिक एसोसिएशन की स्थापना जो है लुसिया, मतलब ये हेडक्वार्टर कहाँ पे, लुसियाना में है। बीसवां क्वेश्चन देखिएगा, Grand Central Terminal Park Avenue New York में जो है वो वर्ल्ड में फेमस है किस लिए? बताइए वो वर्ल्ड में किस लिए फेमस है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है?
चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि वर्ल्ड में फेमस है किसके लिए, तो आंसर इस क्वेश्चन का लार्जेस्ट रेलवे स्टेशन के रूप में ये कंसीडर किए जाते हैं। ठीक है, चलिए इक्कीसवां क्वेश्चन देखिएगा। After the third Anglo Maratha war the Peshwa was sent to which place after giving pension. तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, कमेंट करिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। पेशवा को कहाँ पे भेजा गया था, तो ये भेजा गया था बित्तौर में। बित्तौर में थोड़ा मुश्किल क्वेश्चन है भाई। इसमें अर्थरिया जो है ये 182 मेंबर बना यूनाइटेड नेशन का, और ये कौन से कॉन्टिनेंट का हिस्सा है, बताइए कौन से कॉन्टिनेंट का हिस्सा है अर्थरिया। चलो, तो आर्थरिया जो है कौन से कॉन्टिनेंट का हिस्सा है, तो आंसर इस क्वेश्चन का अफ्रीकन कॉन्टिनेंट का, अफ्रीका का हिस्सा है। ठीक है, चलिए तेईसवां क्वेश्चन देखिएगा। Name the person who was also known as Deshbandhu. कल ही करा था एक हमने, दीनबंधु देशबंधु दोनों पता होना चाहिए। बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन, कौन से ऐसे व्यक्ति जिनको देशबंधु के नाम से जाना जाता है, कमेंट करिए देशबंधु के नाम से जाना जाता है, कौन से ऐसे व्यक्ति हैं जिन्हें देशबंधु के नाम से जाना जाता है। चलो, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि इनमें से किन्हें देशबंधु के नाम से जाना जाता है, चितरंजन दास जी को देशबंधु के नाम से जाना जाता है। चौबीसवां क्वेश्चन देखिए, whose creation are Harishchandra and मतलब हर्षचरित्रा और कादम्बरी किसके द्वारा लिखा गया, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन। हर्षचरित्रा और कादम्बरी किसके द्वारा लिखा गया, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिए। तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, बाण भाटा के द्वारा। किसके द्वारा, बाण भाटा के द्वारा हर्षचरित्रा और कादम्बरी। ठीक है, पच्चीसवां क्वेश्चन देखिए, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के हेडक्वार्टर कहाँ पे, तीसरा सेट करना है हमें। ठीक है, तीसरे सेट को कवर करेंगे।
चलिए, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो इस क्वेश्चन का आंसर है रोम। चलिए तीसरे सेट पे आते हैं। यहाँ टारगेट थोड़ा करते हैं आ, मुश्किल, 25 में से 25 उठाने की कोशिश करेंगे यहाँ पे। इस पे आप देखते हैं कि 25 में 25 कौन लेके आता है। ठीक है, अभी तक 20 चल रहा था, अब 25 में 25 लाने की कोशिश करेंगे। लेट्स सी कि कौन कौन 25 में से 25 लाता है। चलिए, तो पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, article 20 of the constitution deal with which of the following. Comment करिएगा, आर्टिकल ट्वेंटी जो है किससे संबंधित है, कॉन्स्टिट्यूशन का फंडामेंटल राइट है, किससे संबंधित है, कमेंट करिए। पहले क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। चलिए, तो आंसर क्या है बेटा, टेलीग्राम चैनल सारे ज्वाइन कर लेना, क्योंकि आज हम आठ बजे वैदिक एज का चैप्टर पूरा पढ़ लेंगे, डिटेल में, कंसेप्ट में पढ़ाऊंगा, थ्योरी में। साथ के साथ आपको आज से दस बजे वाली सीरीज मिल रही है, ठीक है, टेन पी एम की सीरीज मिल रही है, बेनिफिट उठाइए दस बजे की सीरीज का, बहुत काम की होगी। लास्ट टेन ईयर के क्वेश्चंस होंगे सब्जेक्ट वाइज। तो अभी हम ज्योग्राफी स्टार्ट कर रहे हैं, तीन चार दिन में ज्योग्राफी खत्म कर देंगे, सारे लास्ट दस सालों के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं, अच्छे क्वेश्चन जितने भी सिलेक्टेड वन, ठीक है। चलिए, तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, प्रोटेक्शन अगेंस्ट कन्विक्शन है, फंडामेंटल राइट है। एफएफसी का फुल फॉर्म क्या है, what is the full form of FFC, जल्दी से बताइएगा। चलिए, तो एफएफसी का फुल फॉर्म क्या है, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों, तो एफएफसी का फुल फॉर्म है फिल्म फाइनेंस कॉर्पोरेशन। चलिए तीसरा क्वेश्चन देखिए, गुलाम डायनेस्टी जो है ये कौन से वर्ष में स्थापित की गई थी, गुलाम डायनेस्टी। चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों, जो गुलाम डायनेस्टी है इसकी स्थापना कौन से वर्ष में की गई, तो आंसर है इस क्वेश्चन का बारह जीरो छः, ठीक है। चौथा क्वेश्चन देखिए, गोल्फ प्लेयर विजय सिंह कौन से खेल से देश से संबंधित है, मैंने ये करा रखा है आपको सभी को बताऊंगा कि गोल्फ के जो प्लेयर विजय सिंह जी हैं ये किस खेल से संबंधित रहे, किस देश से संबंधित रहे, बताइए। अब बेटा अभी नेक्स्ट क्लास भी यूट्यूब पे ही होगी और टेलीग्राम चैनल पे लिंक आएगा अमन सर वाईफाई। जो वैदिक एज का चैप्टर आज मैं ख़त्म स्टार्ट करा के ख़त्म भी कराऊंगा, वो आपको मिलेगा एट पी एम पे आज रात को आठ बजे, वो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल अमन सर wifistudy पे ही मिल पाएगा लिंक, ठीक है, आसानी से मिल जाएगा, आराम से जुड़ जाएगा। फिजिक्स का आंसर इसके बाद ही क्लास होगी। Most populous country South America में सबसे ज़्यादा आबादी किस देश की है? गलत होता है क्वेश्चन, बताइए साउथ अफ्रीका में सबसे ज़्यादा आबादी किस देश की है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है?
बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? सर तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि जो ये है, इस क्वेश्चन का आंसर जो है ब्राज़ील इसका आंसर है। ब्राज़ील बच्चे गलत कर देते हैं इस क्वेश्चन को। चलिए गल्फ कॉर्पोरेशन जो काउंसिल है इसकी स्थापना was originally form by which of the following country. मैंने पूरा इसका जो है चीट कोड भी बता रखा है एक बारी को। बताइए गल्फ कॉर्पोरेशन की स्थापना करने वाले देश जो हैं वो कौन से हैं, कमेंट करिएगा। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों, answer all of the above है, सारे देश हैं इसमें से, ठीक है। सातवां क्वेश्चन देखिए, US president was awarded the Nobel prize for the first time. Answer क्या है इस क्वेश्चन का? ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का जल्दी से बताइएगा। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, रूजवेल्ट इसका आंसर है। आठवां क्वेश्चन देखिएगा, which state has the largest area. बताइए कौन सा स्टेट है जिसका लार्जेस्ट एरिया है, कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर है लार्जेस्ट एरिया राजस्थान का है, ठीक है। नाइन्थ क्वेश्चन देखिएगा, which temple of Nepal is also known as Vanar Mandir. बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का, बड़ा यूनिक है ये, इंपॉर्टेंट नया क्वेश्चन है। बताइए वानर मंदिर किस टेम्पल को कहा जाता है, नेपाल में है ये। बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन। पार्टिसिपेट करना और गैप दे दूंगा, पहले मैं आपकी आठ बजे वाली क्लास कराऊंगा वैदिक एज की, उसके बाद मैं गैप दूंगा, फिर दस बजे क्लास करेंगे रात को, ठीक है। दस बजे मैंने एक नई सीरीज स्टार्ट करी है आज से, लास्ट टेन ईयर पेपर्स जो हैं वो कवर करा रहे हैं, ज्योग्राफी को स्टार्ट कर रहे हैं, फिर हिस्ट्री को करेंगे, फिर पॉलिटी को, ऐसे करेंगे, मज़ा भी आएगा, ठीक है, है ना। सब्जेक्ट टू सब्जेक्ट भी कवर होगा। बताइए स्वयं भू देखो जो क्लास होगी ना वो एमसीक्यू होगी दस बजे वाली, लेकिन इम्पोर्टेंट है सारे, और आठ बजे वाला थ्योरी होगा पूरा, ठीक है, जो होता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, ये क्वेश्चन नहीं करना अभी, ग्यारहवां क्वेश्चन देखिएगा। हाँ जी बताइए, बेंचिंग भूतिया जो खिलाड़ी उनके नाम पे कौन सा फुटबॉल फुटबॉल स्टेडियम जो बना हुआ है वो कौन सी स्टेट में बना हुआ है? बेंचिंग भूतिया कौन से देश के स्टेट के हैं, बस इतना ही पता होगा तो अपने आप आ जाएगा। भूतिया ट्राइब होती है वो कहाँ की है, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन। भूतिया ट्राइब है कहाँ की?
चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इस क्वेश्चन का आंसर है सिक्किम। चलिए बारहवां क्वेश्चन देखिएगा, basket on which the S N P B S C Sensex और ये सब जो है, ये क्वेश्चन बाद में करेंगे। थर्टी का सेंसेक्स है, ये सब नहीं आता आपके में, बैंक का एग्जाम नहीं है आपका, ठीक है। <clears throat> देखिए इसमें से जो है एक सक्सेसफुल एग्जाम्पल है आर्कियोलॉजिकल साइट कंजर्वेशन और रिस्टोरेशन का, मतलब बचाव किया है इन सब का, ठीक है, हमने सेव किया है इसे। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर थोड़ा मुश्किल क्वेश्चन है, आंसर इस क्वेश्चन का सांची स्तूपा। पालिका बाजार तो नहीं हो सकता, उसको सेव करने की जरूरत नहीं है, ठीक है, और ना ही इंडिया गेट और गेटवे ऑफ इंडिया तसल्ली से बने हुए हैं, उनको सेव करने की दिक्कत नहीं है। सांची स्तूपा को हमें कंजर्व रिस्टोर करना पड़ा है, ठीक है। बताइए ट्रांजिस्टर का इन्वेंशन कौन से वर्ष में हुआ? आंसर क्या है इस क्वेश्चन, कमेंट करिएगा आंसर क्या है इस क्वेश्चन। तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? 1948 इसका आंसर है। बीसवां क्वेश्चन देखिए, मेरा Telegram channel Aman sir wifistudy से ज्वाइन कर लेना। हॉर्टिकल्चर का ब्रांच कौन सा है बताइए, निम्नलिखित में कौन सा ब्रांच जो है हॉर्टिकल्चर का ब्रांच है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए, निम्नलिखित में से कौन सा ब्रांच जो है हॉर्टिकल्चर का ब्रांच है? इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। तो, तो हॉर्टिकल्चर का ब्रांच कौन सा है? तो खैर आसान है कि इसमें से जो फ्लोरिकल्चर है ये this is the part of horticulture, ठीक है। बताइए फ्रैंक विटल के द्वारा क्या इन्वेंशन किया गया था? फ्रैंक विटल ने इसमें से किस चीज़ का इन्वेंशन किया था बताइए? फ्रैंक विटल ने इसमें से किसका इन्वेंशन किया था, जल्दी से बताइए। आसान है क्वेश्चन, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? जैसे ये थोड़ा सा ऐसा क्वेश्चन है कि फैक्ट है, कईयों को आसान ही लग रहा होगा क्योंकि जेट इंजन इसका आंसर है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बाईसवां क्वेश्चन देखिए, फर्स्ट अफगान वॉर कब हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और देखिए पहला अफगान वॉर कब हुआ था, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? कमेंट करिएगा सारे के सारे।
चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि फर्स्ट अफगान वॉर कब हुआ, तो 1839 में, ठीक है। चौबीसवां क्वेश्चन देखिए, Lucknow session of INC that look took place in 1916। तो लखनऊ session जो हुआ था उसके हेड कौन थे, पता है जो 1916 में हुआ था उसके हेड कौन थे, कमेंट करिएगा। चलो, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, इस क्वेश्चन का आंसर है अंबिका चरण मजुमदार, इसका आंसर है, ठीक है। पच्चीसवां क्वेश्चन देखिए, in which of the following state is Nuakhai festival based on agriculture. Nuakhai festival कहाँ का है, कौन सी स्टेट का है, जल्दी से बताइए कौन सी स्टेट का फेस्टिवल है। बेटा आठ बजे क्लास होगी, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, ठीक है। आठ बजे क्लास होगी, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना सारे। थ्योरी का session होगा, वैदिक एज का चैप्टर कवर करेंगे आज। टेलीग्राम पे लिंक मैं अभी डाल दूंगा, उड़ीसा इसका आंसर है, ठीक है। चलिए, ये क्वेश्चन हमारे हो चुके हैं आज के, तो 25 क्वेश्चन ये भी हो गए। दोस्तों आप सिंपल सा काम करें, एक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें, क्योंकि इसी में मैं लिंक डाल रहा हूँ आठ बजे का। आपको ना आज आठ बजे के session में जुड़ना कंपलसरी समझिए, क्योंकि आज से हम वैदिक एज का चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं। तो अगर हम अभी से स्टार्ट करेंगे ना, पहले दिन से ही जुड़ जाओगे तो वो चैप्टर पढ़ने में आसानी होगी। और फिर मैं आपको रात को दस बजे एक नई सीरीज करा रहा हूँ। Aman sir wifistudy search कर लो, पीडीएफ भी इसी में आती है सारी। सर्च करोगे जिसमें सबसे ज़्यादा बच्चे कनेक्टेड हैं उसी में जुड़ना, कनेक्ट कर लेना एक बारी मुझसे। और आठ बजे मिलते हैं, पंद्रह मिनट का टाइम है, पंद्रह मिनट में आप टेलीग्राम पे जुड़िए, इसमें जो मैं लिंक प्रोवाइड करा रहा हूँ उसे एक्सेस करिए और क्लास में जुड़िएगा आठ बजे, ठीक है। मिस मत करिए कोई सा भी आठ बजे वाली क्लास। चलिए, तो बाकी session को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को Subscribe करिए। Thanks a lot for watching. मिलते हैं आपसे आठ बजे अपने थ्योरी session में, जो वैदिक एज का आज कवर कराएंगे, और फिर रात को दस बजे की नई सीरीज आपके लिए स्टार्ट हो रही है, ठीक है। चलिए, thanks a lot.